हेलो स्टूडेंट्स, इस HSC BOARD MASTER SERIES में मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक नया चैप्टर जिसका नाम है ऑसिलेशन, जिसको हम सिंपल हार्मोनिक मोशन कहते हैं। मैं आज से आपको इसमें जितने भी बोर्ड के न्यूमेरिकल्स होते हैं उन सभी बोर्ड के न्यूमेरिकल्स का सॉल्यूशन दूँगा। तो हमारे पास पहला न्यूमेरिकल है, ये टेक्स्ट बुक में से ही मैंने उठाया है। तो टेक्स्ट बुक में एग्जाम्पल नंबर 5.1 पेज नंबर 112 पे आपको ये एग्जाम्पल दिखाई देगा। आप इसे खुद पढ़ लो और फिर मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करके देता हूँ, ठीक है। क्वेश्चन सॉल्व कर लिया आप लोगों ने, चलो ठीक है, अब मैं इसका सॉल्यूशन देता हूँ। देखो सबसे पहले हमें क्या दिया है, अब बॉडी ऑफ मास 0.2 केजी, ठीक है, बॉडी का मास कितना दिया गया है बच्चों, 0.2 KG. Okay, next perform linear SHM. क्या परफॉर्म कर रहा है, लीनियर एसएचएम। कभी भी बच्चों न्यूमेरिकल सॉल्व करते समय बोर्ड के पूरा क्वेश्चन कभी रीड नहीं करना है, ठीक है। टेंथ में आपको पढ़ाया जाता है कि सर पूरा क्वेश्चन रीड करो, दो बार रीड करो, नहीं, ये बेवकूफ़ी है, उससे आपको यहाँ पे कुछ नहीं समझ में आएगा। मास दिया गया है आपको कितना, 0.2 KG. It experiences a restoring force, force दिया गया है कितना न्यूटन का, 0.2 न्यूटन का, सिंपल, ठीक है। एक सेंटेंस पढ़ो डेटा लिखो, एक सेंटेंस पढ़ो डेटा लिखो, और ऐसे ही आगे चलना है हमें। When its displacement from the mean position, जैसे कि मान लो कोई पार्टिकल है, ये एस एच एम परफॉर्म कर रहा है। एस एच एम परफॉर्म करना मतलब क्या है, ये आगे जाएगा पीछे जाएगा, ये कुछ ऐसे एस एच एम परफॉर्म करेगा। This is called mean position. एक सेकंड, ये कौन सी पोजीशन होगी, मीन पोजीशन, एम पी। ये क्या चीज़ है, ये इसको नाम देते लगे तो ए, इसे बी, बी यानी कि what, extreme position, simple. B यानी कि क्या है, एक्सट्रीम पोजीशन। ऐसा नहीं कि एक ही एक्सट्रीम पोजीशन होगी, नहीं, दो दो एक्सट्रीम पोजीशन होगी। इसको मैं नाम देता हूँ सी, ठीक है। अब देखो, अब क्वेश्चन को पढ़ो। अब उसने क्या दिया है, when its displacement from the mean position, यानी कि तुम्हारा जो पार्टिकल है वो मीन पोजीशन से कहाँ पे है, यहाँ पे, ठीक है, मीन पोजीशन से वो है यहाँ पे 4 मीटर दूर पे। एक सेकंड, वो है अराउंड 4 मीटर। इसको मैं इंक चेंज नहीं कर पा रहा हूँ, अ, चलो, तो ये 4 सेंटीमीटर पे तुम्हारा पार्टिकल है। चलो ठीक है, यहाँ तक हमें डेटा मिल गया। अब हमें फाइंड क्या करना है, हमें फाइंड करना है बच्चों फोर्स कांस्टेंट। फोर्स कांस्टेंट मतलब क्या, फोर्स कांस्टेंट मतलब कि स्प्रिंग कांस्टेंट, फोर्स कांस्टेंट एक ही चीज़ होती है। अब चलो नेक्स्ट स्लाइड पे, चलो हमें फाइंड करना है के, के मतलब ही स्प्रिंग कांस्टेंट, या फिर, या फिर इसे ही कहा जाता है बच्चों फोर्स कांस्टेंट और, और फोर्स कांस्टेंट, ठीक है। तो अब चलो इसको सॉल्व करते हैं फिर। तो एफ इक्वल्स टू हमारे पास पहला फॉर्मूला आता है, that is K into X, okay. तो F is restoring force, X is displacement and K is what, spring constant. तो यहाँ पे बेसिक सा फॉर्मूला हम लगा देंगे एफ बाय एक्स। तो एफ कितना दिया गया आपको, एफ दिया गया है बच्चों 0.2 न्यूटन, और एक्स कितना दिया गया है, एक्स इज 4 सेंटीमीटर। सेंटीमीटर को हमें कन्वर्ट कर लेते हैं मीटर में, okay, ten to the power minus two, तो कितना आ जाएगा ये, यानी कि 2 Zero point two into hundred divided by four, तो ये कितना आ जाएगा? Zero point two into hundred यानी कि twenty by four equals to K, so K is five. कितना आएगा बच्चों? फाइव। यूनिट लिखो इसका न्यूटन पर मीटर। आपको हर क्वांटिटी का न्यूटन यूनिट लिखना है क्योंकि यूनिट पे मार्क्स होते हैं। ओके, चलो नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सेकंड पार्ट हमें पूछा गया है, सेकंड पार्ट पूछा गया है period of S H M. Period, जब भी ये वर्ड आएगा पीरियड यानी कि आपको टाइम पीरियड निकालना है, तो टाइम पीरियड का रास्ता जो होता है निकालने का वो हमेशा ओमेगा से ही जाके निकलता है। ओमेगा का सहारा हमें लेना है, ओमेगा से ही जाना है, ठीक है। तो आपको ओमेगा का फॉर्मूला पता है, omega is two pi by T, और यही से आपका टाइम पीरियड मिलेगा। लेकिन ओमेगा पता है आपको नहीं, तो ओमेगा कैसे निकालोगे? सिंपल फंडा है, ओमेगा का स्क्वायर मतलब होता है बच्चों के बाय एम, ठीक है। के मतलब क्या? स्प्रिंग कांस्टेंट, एम मतलब क्या? मास। तो यहाँ से ओमेगा क्या हो जाएगा? Omega under root K by M हो जाएगा। चलो, तो के कितना दिया गया है आपको? के कितना दिया हमने दो मिनट पहले निकाला है, के इज़ फाइव. मास कितना दिया गया है? जीरो पॉइंट टू के जी दिया गया है हमें। ओके, तो ये आ जाएगा फिफ्टी बाय टू यानी कि under root of twenty five, तो ये भी पाँच ही आ गया। लेकिन यूनिट क्या होगा ओमेगा का? रेडियन पर वॉट सेकंड. तो हमें ओमेगा मिल गया। अब ओमेगा अगर आपको मिल गया तो हमें चाहिए टाइम पीरियड। तो टाइम पीरियड कैसे निकालोगे? सिंपल, देखो अभी टाइम पीरियड कैसे निकालते हैं। Omega equals to two pi upon T, so T equals to simple two pi upon omega that is five. तो ये कुछ आएगा, अभी कैलकुलेशन करना पड़ेगा हमें इसका टाइम पीरियड निकालने के लिए, ठीक है। टू बाय फाइव मतलब पाई के फॉर्म में मैं लिख सकता हूँ zero point four pi seconds, इस फॉर्म में भी मैं लिख सकता हूँ। चलेगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते और क्या पूछा है उसने? Acceleration of the body. Third part जो उसने पूछा है वो पूछा है एक्सेलरेशन पूछा है, ठीक है। When its displacement from the mean position is one centimetre, displacement यानी कि एक्स कितना दिया गया है? वन सेंटीमीटर। तो सिंपल फार्मूला है बच्चों, एक्सेलरेशन का फार्मूला होता है ओमेगा स्क्वायर एक्स, ये फार्मूला होता है हमारे पास। तो हमारे पास ओमेगा आ गया है, नहीं हमें ओमेगा निकालना पड़ेगा बच्चों, ठीक है। ओमेगा हमें निकालना पड़ेगा जो दो मिनट पहले हमने निकाला था शायद से, एक सेकंड, हमने दो मिनट पहले ओमेगा निकाला था, कितना आया था अपना ओमेगा? पाँच रेडियन पर सेकंड। ओके, तो यहाँ पे पाँच का स्क्वायर कितना हो जाएगा? पच्चीस। एक्स यानी कि क्या डिस्प्लेसमेंट, जो कि कितना है वन सेंटीमीटर, वन सेंटीमीटर को कन्वर्ट करो पहले मीटर में, ten to the power minus two, तो ये कितना आ जाएगा? जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव, ठीक है। यूनिट बताओ मीटर पर सेकंड का स्क्वायर। सर यहाँ पे निगेटिव साइन दो, हाँ देना चाहिए, बोर्ड का numerical है तो साइन के साथ सॉल्व करो, ठीक है, निगेटिव साइन के साथ सॉल्व करो, ठीक है। होप सो बच्चों वीडियो अच्छा लगा होगा तो इसको आप सब्सक्राइब कर देना चैनल को। मैं आपके लिए एवरी डे एक नया क्वेश्चन लेके आऊँगा HSC board master series का, ताकि आपकी बोर्ड प्रिपरेशन बहुत अच्छे से बने। ओके, तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक जरूर कर देना और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना। Bye everyone.